नमस्कार स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल subhansh classes में। हम आपके लिए लेकर आए हैं शैक्षणिक सत्र 2021-22 माह सितंबर छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर असाइनमेंट जीरो दो कक्षा दसवीं विज्ञान के असाइनमेंट का फुल सॉल्यूशन लेकर आए हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, आपके सारे क्वेश्चनों के आंसर यहाँ मिलने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो पहला क्वेश्चन देख लीजिए। पहला क्वेश्चन क्या था? आधुनिक आवर्त सारणी में समूह में ऊपर से नीचे जाने पर एवं आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर निम्न गुणों में किस प्रकार परिवर्तन होता है? आयनन विभव, संयोजकता, परमाणु आकार, विद्युत ऋणात्मकता। देख लीजिए इनका आंसर। आयनो विभव, आयनन विभव में क्या परिवर्तन? आयनन विभव किसी आवर्त में बाएं से दाएं चलने पर नाभिकीय आवेश बढ़ता है किंतु परमाणु त्रिज्या घटती है, जिसके फलस्वरूप P प्लस व N के मध्य आकर्षण बढ़ जाता है। तब बाह्य इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है, इसलिए आवर्त में बाएं से दाएं चलने पर आयनन विभव बढ़ता है। किसी आवर्त में बाएं से दाएं चलने पर नाभिकीय आवेश बढ़ता है किंतु परमाणु त्रिज्या घटती है, जिसके फलस्वरूप P व P व N के मध्य आकर्षण बढ़ जाता है। तब बाह्य इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है, इसलिए आवर्त में बाएं से दाएं चलने पर आयनन विभव बढ़ता है। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए, किसी वर्ग या समूह में ऊपर से नीचे चलने पर आयनन विभव घटता है, क्यों? किसी वर्ग में ऊपर से नीचे चलने पर परमाणु क्रमांक में वृद्धि के साथ परमाणु आकार में वृद्धि होती है, जिसके फलस्वरूप नाभिक तथा इलेक्ट्रॉन के मध्य आकर्षण कम हो जाता अर्थात आयन आयनन ऊर्जा का मान घटने लगता है। किसी वर्ग में ऊपर से नीचे चलने पर
8 400 400 400, जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सअप नंबर। अब चाहे मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, आपके हर डाउट, हर क्वेश्चन का मिलेगा वीडियो सॉल्यूशन आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने मोबाइल पर डाउटनट ऐप का 8 400 400 400 सेव कर लीजिए, फिर चैट ओपन कर लीजिए। जिस सवाल में आपको डाउट हो उस सवाल की फ़ोटो खींचिए, क्रॉप कीजिए और 5 सेकंड में आपको मिलेगा वीडियो सॉल्यूशन। 6 से 12 IIT, JEE mains, CBSE board, बाकी सभी स्टेट की फुल क्लासें मिलेंगी आपको। जल्दी से सेव कर लीजिए 8 400 400 400।
परमाणु क्रमांक में वृद्धि के साथ परमाणु आकार में वृद्धि होती है, जिसके फलस्वरूप नाभिकीय इलेक्ट्रॉन के मध्य आकर्षण कम हो जाता है, अर्थात आयनन ऊर्जा का मान घट जाने लगता है। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए, तीसरा, तत्वों की संयोजकता, तत्वों की संयोजकता क्या होती है? आवर्त में बाएं से दाएं चलने पर एक से छः तक ऑक्सीजन के आप सापेक्ष तत्वों की संयोजकता एक से बढ़कर सात तक बढ़ती है तथा हाइड्रोजन के सापेक्ष एक वर्ग से सात वर्ग तक बढ़ती है, फिर घटने लगती है। परमाणु आकार देख लीजिए, तीसरा पॉइंट है परमाणु आकार। परमाणु आकार से परमाणु त्रिज्या का पता चलता है। परमाणु आकार से परमाणु त्रिज्या का पता चलता है। अतः एक स्वतंत्र परमाणु के केंद्र से उसके बाहरी दूरी बाहर बाहरी दूरी ही परमाणु के आकार को दर्शाती है। वर्ग में ऊपर से नीचे चलने पर परमाणु आकार परमाणु आकार परमाणु क्रमांक बढ़ता है, जबकि आवर्त में बाएं से दाएं चलने पर परमाणु आकार घटता है। इसके बाद नेक्स्ट है विद्युत ऋणात्मकता। किसी आवर्त में बाएं से दाएं चलने पर तत्वों की विद्युत ऋणात्मकता नियमित रूप से हैलोजनों तक बढ़ती है, क्योंकि परमाणु आकार घटता है, नाभिकीय आवेश बढ़ता है। तो क्या होता है? विद्युत ऋणात्मकता किसी आवर्त में बाएं से दाएं चलने पर तत्वों की विद्युत ऋणात्मकता नियमित रूप से हैलोजनों तक बढ़ती है, क्योंकि परमाणु आकार घटता है और नाभिकीय आवेश बढ़ता है। किसी वर्ग में ऊपर से नीचे चलने पर तत्वों की विद्युत ऋणात्मकता नियमित रूप से घटती है, क्योंकि वर्ग में ऊपर से नीचे चलने पर परमाणु क्रमांक बढ़ता है, जिससे त्रिज्या का मान भी बढ़ता है। इसके बाद दूसरा देख लीजिए, सौर कुकर के लिए कौन सा दर्पण उत्तल, अवतल अथवा समतल सर्वाधिक उपयुक्त होता है और क्यों? सौर कुकर के लिए कौन सा दर्पण अवतल, उत्तल, समतल उपयुक्त होता है, क्यों? सौर में समतल दर्पण सर्वाधिक उपयुक्त होता है क्योंकि यह प्रकाश की सभी किरणों को वांछित स्थान पर परावर्तित करता है। तो सौर कुकर में समतल दर्पण सर्वाधिक उपयोगी होता है क्योंकि यह प्रकाश की सभी किरणों को वांछित स्थान पर परिवर्तित करता है। सौर पैनल के दो उपयोग लिखिए। सौर पैनल के दो उपयोग क्या हैं? पहला उपयोग दे यातायात संकेतों के लिए। यातायात संकेतों के लिए, खनिज तेल के कुएं खोदने के यंत्रों को विद्युत ऊर्जा प्रदान करने के लिए। यातायात के संकेतों के लिए, खनिज तेल के कुएं खोदने के यंत्रों को विद्युत ऊर्जा प्रदान करने के लिए। मेंडलीफ की आवर्त सारणी के चार उपलब्धियां बताइए। तीसरा क्वेश्चन है, मेंडलीफ की आवर्त सारणी की चार उपलब्धियां। तो देख लीजिए, नए तत्वों की खोज। पहले क्या है, नए तत्वों की खोज। मेंडलीफ ने अपनी आवर्त सारणी के कुछ नए अज्ञात तत्वों के लिए खाली स्थान छोड़ दिया, किंतु इन खाली स्थानों पर आने वाले तत्वों को पहले ही भविष्यवाणी कर दी थी, जैसे गैलियम, जर्मेनियम, स्कैंडियम। दूसरा पॉइंट, तत्वों के गुणों के अध्ययन में सहायक अभी तक ज्ञात है।
समस्त तत्वों को केवल सात आवर्त और नौ वर्ग में वर्गीकृत हो जाने से इन तत्वों का अध्ययन सरल हो गया था। परमाणु द्रव्यमान ज्ञात करने के लिए मेंडलीफ के अनुसार यदि किसी तत्व का तुल्यांकी द्रव्यमान ठीक प्रकार से ज्ञात हो तो उसकी संयोजकता ज्ञात कर परमाणु द्रव्यमान ज्ञात किया जा सकता है। परमाणु द्रव्यमान तुल्यांकी द्रव्यमान गुणित संयोजकता। इसके बाद चौथा पॉइंट देख लीजिए क्या था, अनुसंधान में सहायता। मेंडलीफ के आवर्त आधुनिक आवर्त सारणी समस्त रासायनिक शास्त्र का सारांश है। इसके अवलोकन में यह अनुमान लगाया जा सकता है कि किसी तत्व का दूसरे तत्व के साथ कैसा व्यवहार रहेगा। पांचवा पॉइंट देख लीजिए, परमाणु द्रव्यमान में संशोधन में, परमाणु द्रव्यमान के संशोधन में मेंडलीफ की आवर्त सारणी में जब तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के आधार पर रखा गया है तब कुछ तत्वों के द्रव्यमान बढ़ते हुए क्रम में नहीं थे, तब इनके द्रव्यमान में संशोधन कर पुनः स्थान दिया गया। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए चौथा क्वेश्चन है। चौथे क्वेश्चन का राइट आंसर है और आपके सभी क्वेश्चनों के पूरे आंसर है, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। ग्रेगर जॉन मेंडल को आनुवांशिकी का जनक किसे कहते हैं? आनुवांशिकी का जनक ग्रेगर जॉन मेंडल को आधुनिक आनुवांशिकी का जनक कहा जाता है। इसके नंबर बाद देख लीजिए, संतान नर मादा, एक्स वाई नर होता है, मादा क्या होती है एक्स एक्स। तो एक्स वाई और एक्स एक्स तो मिलकर क्या बनाते हैं, एक्स एक्स पचास प्रतिशत पुत्री, एक्स वाई एक्स वाई पचास प्रतिशत पुत्र। ये देख लीजिए इसका सूत्र क्या होता है, ये किस प्रकार संयोग करता है। तो संतान देख लीजिए, संतान नर मादा, X Y X Y X Y X X. तो देख लीजिए एक्स एक्स संयोग करके पचास परसेंट पुत्री और एक्स एक्स संयोग करके पचास परसेंट पुत्री और एक्स वाई संयोग करके पचास परसेंट पुत्र और एक्स वाई करके पचास परसेंट पुत्र, तो पचास पचास परसेंट होता है। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए क्वेश्चन नंबर पाँचवा है, गाय की प्रजाति जेबा गर्मी में रहने के लिए अनुकूल है। एक और प्रजाति साहिवाल साल भर में लगभग बीस हजार लीटर दूध देती है। अंगूर नामक एक अन्य प्रजाति का शरीर सुदृढ़ है। छत्तीसगढ़ में किसी भी गाय से सबसे ज़्यादा दूध प्राप्त करना हो तो इन किन गायों के संस्करण को और क्यों? छत्तीसगढ़ में किसी गाय से दूध प्राप्त करना हो तो साहिवाल और अंगुस नामक गायों के संकरण कराना होगा, क्योंकि साहिवाल गाय जेब की एक प्रजाति जो कि बीस हजार लीटर दूध देती है, अंगुस गाय से सुदृढ़ है।
मेंडल ने अपने प्रयोगों हेतु बा नंबर पांचवे का मेंडल ने अपने प्रयोगों हेतु मटर के पौधे का ही चुनाव किया क्यों? दो, दो प्रमुख कारण बताइए। मेंडल द्वारा अपने प्रयोगों मटर के पौधे का चुनाव निम्न तथ्य के आधार पर किया। मटर का पौधा एक वर्षीय तथा अल्प समय जीवन चक्र होता है। मटर का पौधा एक वर्षीय तथा अल्प समय जीवन चक्र होता है। इसके पुष्प द्विलिंगी होते हैं, अर्थात नर और मादा। जननांग एक ही पुरुष में पाए जाते हैं, अतः मटर में स्वपरागण होता है। दूसरा, स्वनिषेचन के कारण मटर के पौधे समलिंगी होते हैं, अतः पीढ़ी दर पीढ़ी इनके पौधे सुदृढ़ लक्षण वाले होते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बाकी आपके सभी सब्जेक्टों के सोल्यूशन हम ला रहे हैं, तो यदि आपने नहीं देखा हो तो जाकर हमारे चैनल पर देख लीजिए। धन्यवाद।